प्राक्तों उपो प्रधान मंत्री तथा प्राक्तों केंजियो ग्रिहाव मंत्री लाल क्रिश्णों आद्वानी खैकाट केंजियो मंत्री खर्बान अंदो खुनवालोर। प्राक्तों आद्वानी खैकाट केंजियो मंत्री खर्बान अंदो खुनवालोर। प्रधान मंत्री खैकाट केंजियो मंत्री खर्बान अंदो खिर्बान अंदो खुनवालोर। जे मानुनियों पधार्मुटे नरेंदमुदी डांगोरिया है तेखे तक भारत अतनों दी तेखेतर जिवन जुरा जी हाधोनाक सिक्किती पढ़ान कुरिले और तेखेते आजी तेखेतर जिवन कालो जिमान खिनी उल्लिष जिग्ग पदखेप गरहन कुरिशे ही पदोखे फोमुहे आजी भार्ट ब्रखर पुर्टिजन गनातन तद विश्चाही व्यक्ति उटकाहीते कुरिशे जुदी के लालकिस्टन आदेवने डांगोरिया खदाए आमार माज़त आदोर खद व्यक्ति हिसे बे जियाई थेगी बो आरु टेखेतर महान कॉर्मुरा जिये देखे बेखे ख़डाए उच्चाही टकुरिटागीव। ख़ड़ा ख़ंग्रेसर राहूल गाधिए नेतिता ठाकीव। टिटाल के कंग्रेसर नोतुन सिंतार उनमेक नोग हो दीबौ। कुन्ङु नोतुन नेतार उनुला बौ। कांग्रेसोर आजीर अबसात सोलीजकुनु आखवान लापकोरी बुले खक्कम नहाय बुली करा मम्ता बेनार्जी मंताबे हो मनात पेला दिरे स्रमिस्ठा मुखार जे स्रमिस्ठा मुखार जे कोले इंडी एलाइंस और अन्यातम फोहजुकी डॉलरे कॉंग्रेसोर प्रोटी एन्या पूतो लोगार जुश्टिप होंगे आजीर कॉंग्रेस नेताय कॉंग्रेसोर प्रोपीटो आदोर हो मानी नौसले बुली ओफिजु कोरिसे स्रमिस्ठा मुख देखे दूसरे लोगों को चांस दे क्योंकि जो लीडर 2014 में 2019 में राहुल गांधी पार्टी की फेस थे लेकिन लगातार पार्टी बुरी तरह से हार रहे हैं अभी जो दो वहने बाद चुनाओ आने वाले हैं उसमें भी सभी को पता है कि कॉंग्रेस के क्या हाल है लेकिन उसके बाब जूद भी जिस तरह से राहुल गांधी को प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि उसको उनका इलाबा अजिव को है ही ही नहीं तो दूसरा कोई पार्टी में ऐसे बीजेपे में ऐसे हो सकता है क्या अभी जो सती है तो कॉंग्रेस पार्टी के फ्यूचर निल, सिंप की बाते कह रहे हैं तो पूरी तरह से मुझे लगता इए कि कॉंग्रेस की कोई फ्यूचर है और मेरे हिसाब से आप मुझसे सहमेख सेहमत न ना हो, लेकिन मेरे हिसाब से जब तक ये राहुल, गांधी परिवार कॉंग्रेस की फेस रहेंगे, तो कॉंग्रेस में नया लीडर्शिप की, नया चहरे की और नया सोच की जो एक जरूरत है वो यह हो नहीं सकता ठहु स्थिकन आहिन और डुखापंशास खनर भूधानना खमंप्त हुआर हमयत验त, पाकिस्तान और दुगराकी कोई राजनिठी के, नीज द ले हमखागोरी स्थ तो टाल लाफ़ कुरी जोईलाफ कुरा बूली डावी कुरीöt है पाकिस्तान और प्राक्तन प्रधार्मत्री तठा बाटमान कारारुध्ध होई ठोका पाकिस्तान तेहरी की इंचाफ और नेता इम्रान खने अटा वीडियो बाटार जोरी होटे देखोर जना खाधारन धुन्य बाद जनाई दॉले हंखा गोरिस्तोता लाफ कुरी से बुली पाकिस्तान मुस्लिम लिग नवाजे आरू एई पोरी खंखाक लोई दॉल्तुर मुरब्बी नवाज शरीफे दॉल्तुए खाधारन निर्भासन जोय लाफ कुरा बुली दाभी कुरी से आन हटे विल्वाल भुद्तोर डॉल पाकिस्तान पेपल्स पार्टी ए लाफ कुर बाकिया से पाकिस्तान जोना हधारने इम्रान खनार डल पी टी आई हमाठीता प्राथिक ओधी घारत भुद्धान कुरी से जोडिव डेख खनार मुस्लिम लिग नवाज आरू पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेट्रो जोता सरकार गथनार हमभा बनाय ओधी उलिग जुग अभुद्धार्बाठ आमी इति मुद्य उलेक कुरी सो प्राक्तोन प्रधान मट्री कारार उद्धा इम्रान खने जयलोर भीटरो पुद्धारो पुद्धा पुराटा वीडियो प्रस्तुत कुरी से जीनिकी देख जनों ताक हम बुधन कुरी से वीडियो जोरियोटे तो पुर्सिetas, पुरूरा Nawaz Sharif is a petty person who delivered a victory speech despite trailing by a margin of 30 seats, according to official results. No Pakistani will accept it. Even international media is speaking out against such absurdity. According to independent sources, we were winning on 150 seats of the National Assembly before rigging started happening. At this moment, we are leading 170 seats of the National Assembly according to data of Form 45. My fellow Pakistanis, you have made history. I am immensely proud of you, and I thank Allah for uniting us as one nation. Now, nothing can hinder our progress. Lastly, there is no need to panic. Celebrate the victory and offer prayers of gratitude. Despite two years of injustice and atrocities, we have won the 2024 election with a two-thirds majority. Everyone has witnessed the power of your vote. Now, demonstrate the strength to protect your vote. Pakistan पाकिस्तान अथा प्रथमबारोब पराजवय बरोन कुरीसे पाकिस्तान खेना हमर्ठीत राजनी द debate पाकिस्तान हमर्ठन कुरा पाकिस्तान-मुस्लीम लिग नवाज दिटियस थानत थमकेर है निर्बासुनर व्यापक अनियम तथा रिगिंग कोरियो हंखा गुरिस्थ दल हिसापे बिबेसित नोहल P.M.L.N. निर्बासुनर फलाफल कोखनार खमयेटे पुहरोलोय हिसे भोध केंडरत निर्बासुनी विखयाक दिया धामकीर भिज्वेल भोध कोणोना टर्रिगिंग न कोराबवे रिटर्निंग विखयाके उलियायए दिया हुसे भोध केंडरत पुरा ब्रिहस्पुटी बारे हुआ निर्भासुनार भूद गोहन और नग घंता पासोतो भूद गोनोनानु हुआ क्लोई PTI कर्मिया निर्भासुनार रिगिंग हुआर अभिजुक आनिसिल परबटी खमेट ए अभिजुक हज्ट प्रमानिता हुसा कारण लाहूर हमस्टीत रिटार्निंग भिखे सोही कुरी दिया भूद गोनोनार फुला-फुलार तालीकात भूद दानार हंखात कोई बोईधा भूत्तर हंखा ओधिक उलाइसे खेना हमस्टीतो PMLNA रिगिंग और होहाईलुआर सत्तेव इम्रान खानार डल PTI हमस्टीतो नीडिलियो प्राथिये ओधिक आखन लाफ कुरीसे अविसे एको खंखा कुरिस्था डल नहों लेव पाकिस्तान अध नवाश्रीफ़ डल पे बिलवाल भुद्तर पीपी पीर हमस्टान अध स्वरकार गोथन कुरार हंभावुनाव ओधिक अब तक जो जनता की राय सामने आई है जो रिजाल अभी तक निकला है उसके हिसाब से पूर्व प्रधान मंत्री इमरान खान ने दवा किया है कि उनका दल नहीं सरकार बनाएगा गोवर्मेंट फर्म करेगा पाकिस्तान में तो ऐसा कंफिडेंस किसलिए आया है इमरान खान को पहले हम जनना चाहेंगे आई है आकिंबस प्रका भ 고양्य दवा खान है कंफिडेंस कि उनका में थाया है आन् 한-चाहें किक works निरान नब्वेकन आखन लाब कोरी हंखा गुरिस्तात दल हीसा पे ए महुंतात बिवेसिता होई से गुटिके खेई बाबे इम्रान खने कारागारो प्राई ए ओडियोबार्टा प्रेरान कोरी से जे ट्यावे सरकार गत्मन कोरीबुदुदुदुदुदुदुदुदु बैट रिगिस्तान आव्य उभज़ोग उठपन होऊए से रिगीः कोरीबुदुदुदुदुद अब्चिन ओव्ज़ोग आई घ्यापक आज वभ्यपुदुदुदुदुदुदुदुदा धिय होई से ड्य गुज़योग रिग ante atokoda उपन होई ए रिगिःन आपको किन्टु पाकिस्तान पिपल्स पार्टी खोईटे पाकिस्तान मुस्लिम लिग नावाज एकोट्रीटो होई सरकार गठन कुरार हम्भावना अधिक अर्वान फाले इम्रान खन और डाबी जे निरान बोई खन आखन हंखा गुरिस्थ आखन लाफ कुरी पी टी आई सरकार नियूज एटिन नेटवर्क और सिनियर जर्नेलिस्ट कामरान शाकिर खोटे जी कामरान पहले हम जानना चाहेंगे इम्रान खान का जो कंफिडेंस गौब्मेंट फॉर्म करने का वो कैसे आया है बहुत शुक्रिया जी एक बड़ी एक्सरियत हो यकीनल इम्रान खान के इम्रान खान के हामियों को जो है वो मिली है जो इंडिपेंडेंट कैंडिटेट्स थे खड़े वो 99 के करीब उनके तैदाद जो है वो कंफिर्म होगी है जो अभी तक कौमी संबली की निशिस्तों प है वो आपके पास होना जरूरी है वो यह जरूरी नहीं कि किस पार्टी ने जो है वो ज्यादा सीर्स ली है ना सलमान यह रखता है कि कौन सी पुलिटिकल पार्टी या इन्फरादी तोर पे भी लोग मिलके जो है वो एक बड़ा एलाइस बनाते है और उनके पास सेदाद नहीं है कि वो किसी के तावुन के बगएर जो है वो अकूमत बनाए नूर लीग उनसे कभी भी शामिल नहीं होगी पीपल पार्टी का शामिल होना के चांसी बहुत कम हैं ना होने के बराबर हैं एमक्यों भी उनके साथ इतहाद नहीं करेगी ऐसे ही जे यू आई एफ का उ और वो जेल से बाहर आने का संभा बना कितना होगा देखे इम्रान खान के उपर तो बहुत सारे केसिस के अंदर मुख्तली मुकदवात में उन्हें सजाएं जो हैं वो सुनाईजे हो चुकी हैं अगर एक जगा के उपर उन्हें किसी जगा पर थोड़ा सा रलीफ मिलता था बाल